Hey guys, welcome और welcome back to my channel. मैं हूं Shruti Mishra और आपका स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल पे। सो गाइस, जैसा कि इस समय विंटर चल रहा है, बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है और ऐसे में जो मेरे बाल होते हैं वो ज़्यादा ड्राई होने लगते हैं और ड्राइनेस की वजह से, रूखेपन की वजह से मेरा बाल टूटने भी बहुत लगता है। और अभी रिसेंट में ही मैंने अपनी इस प्रॉब्लम से निजात पाने के लिए एक नया हेयर ऑयल ट्राई किया और गाइज़ ये है शून्याकर का Bhumija hair oil. Traditional hair oil है guys, formulation for hair growth with 30 ayurvedic herbs and cold pressed oil का ये मिक्सचर है गाइस। इस ऑयल की खास बात ये है कि ये 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है, 100% वेगन है, पैराबेन फ्री है, सिलिकॉन फ्री है, क्रुएलिटी फ्री है, no colour, no preservative and no mineral oil. Guys ये ऑयल जो है बहुत ही ज़्यादा आयुर्वेदिक है और इसकी अगर बात करें पैकेजिंग के बारे में तो आप देख सकते हैं कि ये आता है इस तरीके के कार्डबोर्ड बॉक्स में। बॉक्स में देखने को मिलती है प्रोडक्ट की कंप्लीट डिटेल और अंदर आपको जो मिल जाता है वो इस तरीके का प्लास्टिक जार मिल जाता है। प्लास्टिक जार जो है गाइस बहुत अच्छी क्वालिटी का है और ये फ्लिप फ्लॉप ओपनिंग में आता है। ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी कि इसकी पैकेजिंग काफ़ी बढ़िया है। ये हेयर ऑयल है, ये मदद करता है dandruff को कम करने पे, हेयर को नरिश करता है, हेयर फॉल को कंट्रोल करता है और जो आपके हेयर वाइट हो रहे हैं उनको भी रोकने में मदद करता है और जो heat products, heat appliances use करने में हेयर डल और डैमेज होने लगते हैं उसको, उसमें भी ये रिलीफ देने में मदद करता है। तो ये एक ऑयल बहुत सारी हेयर प्रॉब्लम पे अकेले वर्क करता है। कंसिस्टेंसी के बारे में तो गाइज़ आप देख सकते हैं कि ये आता है एक थिक कंसिस्टेंसी में। मुझे इसकी कंसिस्टेंसी जो यूजुअली ऑयल, यूजुअल ऑयल होते हैं उनसे थोड़ी सी इसकी कंसिस्टेंसी थिक लगी। आप देख सकते हो कि ये थोड़ा सा थिक है। ये इसलिए भी हो सकता है कि ये आयुर्वेदिक नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है और इसमें 4 से 5 आपको कोल्ड प्रेस्ड ऑयल का मिक्सचर मिल जाएगा, मतलब कि एक ऑयल में बहुत सारे ऑयल का फ़ायदा मिल जाएगा, इसलिए इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक है। अगर बात करें फ्रेगनेंस के बारे में तो फ्रेगनेंस जो है गाइज एक आयुर्वेदिक ऑयल की तरीके है, जैसे कि यूजुअली ऑयल नहीं होते हैं आयुर्वेदिक वाले जिनमें केमिकल नहीं होता, फ्रेगनेंस एज इट इज़ वही है। और इसकी जो कंसिस्टेंसी है गाइज थोड़ी देर में ये मेल्ट होने लगता है, आप देख सकते हो मेरे हैंड में, तो लगाने में बड़ी आसानी होगी। मैं इसको नाइट टाइम यूज़ करती हूँ और गाइज जब मैं नाइट टाइम इसको यूज़ करती हूँ मैं अपने हेयर पे काफ़ी अच्छे से चंपी कर लेती हूँ और चंपी करते टाइम मुझे बहुत ही रिलैक्स फील होता है। इस ऑयल की जो फ्रेगनेंस है उससे भी बड़ी राहत मिलती है और एक सर में हल्कापन सा और एक मैं रिलैक्सेशन टाइप का फील होता है। और मैं इसको चंपी करने के बाद अपने हेयर को अच्छे से टाई कर लेती हूँ और नेक्स्ट मॉर्निंग जब मैं हेयर वॉश करती हूँ तो गाइज़ मुझे कभी भी इसको यूज़ करने पे ये फील नहीं हुआ कि ये हेयर से रिमूव नहीं हो रहा। हेयर वॉश करते टाइम ये अच्छे से हेयर से रिमूव हो जाता है और मुझे बहुत ज़्यादा शैम्पू दो से तीन बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, मेरे बालों से ये ऑयल अच्छे से रिमूव हो जाता है। और ड्राई होने पे जैसे कि गाइस यूजुअली जो मेरे बाल हैं इस समय रूखे होने लगे थे, लेकिन जब मैंने इसको यूज़ किया तो मुझे इंस्टेंट जो रिज़ल्ट इसके मिला है वो है कि ये हेयर को बहुत अच्छे से नरिश कर देता है और हेयर मुझे बहुत हाइड्रेटेड फील हुए और मुझे बहुत रिलैक्सेशन भी लगा, मतलब कि बहुत एक सर को आराम सा भी लगा। इसका अपडेटेड review अपने चैनल पे शेयर करूंगी मैं, एटलीस्ट इसको एक महीने यूज़ करूंगी और उसके बाद आपको बताऊंगी, लेकिन इंस्टेंट रिजल्ट मुझे इसका अच्छा लगा और मैं आपको ये हाईली रिकमेंड करूँगी। बात करें प्राइस के बारे में तो गाइज़ ये आता है हंड्रेड एम एल की प्रोडक्ट क्वान्टिटी के साथ। इसका प्राइस जो है सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, ट्वेंटी फोर मंथ्स की शेल्फ लाइफ है, ईजिली अवेलेबल है। आपको ये फ्लिपकार्ट में, अमेजोन पे, इनके वेबसाइट में सब जगह मिल जाएगा। बाइंग लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, अगर आप परचेज़ करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली इसको परचेज़ कर सकते हैं। मुझे इसका इंस्टेंट रिजल्ट ही काफ़ी अच्छा लगा और मैं इसको भी और भी यूज़ करूँगी, उसके बाद इसका अपडेटेड review ज़रूर शेयर करूँगी। सो गाइज़ ये था मेरा एक छोटा सा review Shoonyaakar Bhumija hair oil के बारे में। I hope आपको ये वीडियो जो है हेल्पफुल लगा होगा, पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया, हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। सो गाइस चलो मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक रखें आप अपना ख्याल, टेक केयर, बाय।